ielts वाले स्टूडेंट्स के लिए गुड न्यूज है। ये स्टूडेंट्स काफी देर से इस चीज की वेट कर रहे थे, तो ये अब एप्लीकेबल होने वाला है। ये कब एप्लीकेबल होगा और ये क्या गुड न्यूज है, ये आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा।
Bells Overseas, the sound of your future.
Hello everyone, मैं kapilbhatia bells overseas से। bells overseas से आप अपना study visa process six two nine two zero six two nine two zero पे कॉल करके स्टार्ट कर सकते हैं। bells overseas हमेशा ही जो भी मार्केट में कोई नई अपडेट आने वाली है आप तक हम सबसे पहले पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो अब जो ielts वाले स्टूडेंट्स के लिए बहुत बड़ी न्यूज आई है, बहुत गुड न्यूज है कि आप अगर एक मॉड्यूल में भी आपके बैंड्स कम है तो आप उसका दोबारा से टेस्ट दे सकते हैं। ये पॉसिबल है, अब ये पॉसिबल होने जा रहा है क्योंकि स्टूडेंट्स के ज़्यादातर होता था कि एक मॉड्यूल में फाइव पॉइंट फाइव आ जाता है, जैसा कि कनाडा अभी भी सिक्स ईच पे ही एस डी एस कैटेगरी में फाइल लगती है, तो एक मॉड्यूल में फाइव पॉइंट फाइव पे हम हमेशा फाइल के लिए मना कर देते हैं। तो अब जो स्टूडेंट्स के मान लो एक मॉड्यूल में फाइव पॉइंट फाइव आए हैं तो उसका आप रीअपियर ले सकते हैं। उसकी जो फीस होगी वो भी around ten thousand eleven thousand के करीब ही रहेगी। और पहले क्या होता था कि स्टूडेंट्स ई ओ आर भरते थे, उस रिवैल्यूएशन में बैंड कई बार बढ़ते भी थे, कई बार नहीं बढ़ते थे। तो अब स्टूडेंट दोबारा से एक पर्टिकुलरली मॉड्यूल के दे सकते हैं, लेकिन इसमें सिर्फ वन टाइम वन मॉड्यूल ही अवेलेबल है। लेकिन ये एप्लीकेबल होगा मार्च में जाके, मार्च एंड में ये एप्लीकेबल होगा। अभी ये राइट now इस टाइम पे अवेलेबल नहीं है ये फैसिलिटी। ये फैसिलिटी आपको मार्च एंड से एप्लीकेबल होगी। और जो भी स्टूडेंट्स अब रिसेंटली ielts देने जा रहे हैं उनको ये बेनिफिट होगा कि वो अगर एक मॉड्यूल में कम भी आते हैं बैंड तो उसका वो रिवैल्यूएशन की जगह दोबारा रीअपेयर ले सकते हैं। और आपका अगर उसमें स्कोर इंप्रूव हो जाता है तो दोबारा से आपका जो टी आर एफ है वो इम्प्रूव होके आपका जो नए वाला स्कोर है उसमें ऐड हो जाता है। तो जो स्टूडेंट्स अप्लाई करना चाहते हैं उनके लिए ये बहुत बड़ी न्यूज़ है और उनके लिए बहुत बड़ी राहत है, क्योंकि होता क्या था कि आगे अगर एक मॉड्यूल में आपके कम आते थे, सपोज इस बार रीडिंग में नहीं आए, अगली बार स्पीकिंग में नहीं आते, कई बार राइटिंग में नहीं आते, तो वहाँ स्टूडेंट्स ये गलती करते थे। तो ये उनके लिए बेनिफिट है। फिर भी अगर ऐसे ही अपडेट्स जाना चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप तक ये सारी इन्फॉर्मेशन पहुंचती रहे।
Bells Overseas, the sound of your future.